हेलो दोस्तों, वेलकम है आप सबों का Kavita's kitchen recipes में। तो फ्रेंड्स, आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं बहुत ही हेल्दी नाश्ते की रेसिपी, जिसे हम बहुत ही कम तेल में बनाकर रेडी करेंगे और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसे आप सुबह के breakfast में, रात के डिनर में बना लीजिए, बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही टेस्टी। रेसिपी को बनाने के लिए ना हमने आटे का यूज़ किया है, ना मैदे का, ना ही सूजी का। तो फ्रेंड्स, देर न करते हुए शुरू करते हैं हम अपने वीडियो को। वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने पैन चढ़ा दिया है गैस पर और साथ ही साथ हमने यहाँ पर एक बड़ा कप से पानी लिया है। पानी में हम अच्छे से बॉयल आ जाने देंगे। तो जब पानी थोड़ा हिट हो जाएगा तो हम उसमें डालेंगे नमक। साथ ही साथ हम थोड़े से वन पिंच हल्दी पाउडर डालेंगे थोड़े से कलर के लिए। साथ ही साथ हम हाफ चम्मच ऑयल डालेंगे, कोई भी तेल आप डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे, हमने एक कटोरी के करीब लिया है चावल का आटा। तो अब हम इसमें चावल का आटा डालेंगे, धीरे धीरे करके डालेंगे और इसे हम चलाते रहेंगे। इसमें लम्स बिल्कुल नहीं पड़ना चाहिए। जैसे जैसे हम डालेंगे वैसे वैसे हम उसे फटाफट से चलाते जाएंगे, क्योंकि पानी हमें इसमें बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। एक कटोरी चावल के आटे के लिए हमने करीब एक ग्लास के करीब पानी लिया है और मीडियम साइज़ का ग्लास से आप पानी लीजिएगा। यानी कि हमने करीब तीन कटोरी पानी लिया है। और ये देखिए, इसे अच्छे से हमें चलाते हुए बिल्कुल डो फॉर्म में ला देना है। करीब तीन से चार मीटर मिनट में ये अच्छे से डो फॉर्म में आ जाते हैं। तो थोड़े से तेल हमने डाला है ताकि ये पैन में ना चिपके। और यहाँ पर देखिए, इसे कंटिन्यू हम चला रहे हैं और चलाते हुए ये देखिए, अब ये धीरे धीरे डो फॉर्म में आने लगे हैं और पैन को छोड़ने लगे हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ ये पूरी तरह से डो फॉर्म में आ गए हैं। तो थोड़ा सा अब हम गैस को बंद करेंगे और अब हम इसे ठंडा हो जाने देंगे। तो ठंडा होने के बाद ही हम आगे की रेसिपी बनाएंगे फ्रेंड्स। तो जब तब तक चलिए इसे हम निकाल लेते हैं। तो इसे हमने दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। और फ्रेंड, सेम पैन मैंने लिया है, इसमें हमने थोड़े से एक चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल डाला है, उसमें जीरा डालेंगे। साथ ही साथ अब हम इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। एक मैंने बारीक कटे हुए प्याज डाला है, मीडियम साइज़ का प्याज डाला है मैंने। और साथ ही साथ इसमें हम डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च। तो करीब एक मिनट हम इसे तेल के साथ भून लेंगे। और साथ ही साथ यहाँ पर मैंने डाला है करी पत्ता। करी पत्ता से काफ़ी अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आएगा इस नाश्ते का। तो करी पत्ता जब प्याज थोड़े से हो जाए ना तभी डालिएगा, इससे फ्लेवर रहता है। सिर्फ ऑयल में करी पत्ता डालने से ना करी पत्ता जल जाता है। तो यहाँ पर कुछ स्पाइसेस का यूज़ करेंगे, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ी सी काली मिर्च भी मैंने इसमें डाली है। और साथ ही साथ ये ग्रेट किए हुए अदरक, इन सारी चीज़ों को डालकर हम इसे अच्छे से प्याज के साथ भून लेंगे और साथ ही साथ यहाँ पर जाएगा खूब सारी धनिया की पत्ती। धनिया की पत्ती की जगह आप कस्तूरी मेथी का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हमने यहाँ पर डाला है अमचूर पाउडर। तो अमचूर पाउडर नहीं है तो उसकी जगह आप चाट मसाला यूज़ कीजिए या फिर लेमन का जूस भी आप इससे डाल सकते हैं। तो काफ़ी चटपटा अमचूर पाउडर से ये बनेगा नाश्ता। और अब हमने यहाँ पर लिया है बॉयल आलू। तो चार से पाँच बॉयल आलू को मैंने लिया है और इसे हाथों से हम तोड़कर इसमें डालेंगे। ये देखिए सारे आलू को हम इसमें डाल लेंगे। तो अब बॉयल आलू को अच्छे से मसालों के साथ हम मिक्स कर लेंगे यहाँ पर। और साथ ही साथ हम इसे कलछी की सहायता से इसे जो भी बड़े टुकड़े हैं उसे हम तोड़ते जाएँगे। तो एक बार इस तरह से आप आलू को मसाले के साथ डाल के देखिएगा, बिना मैश किए या फिर बिना ग्रेट किए ना, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इससे आलू के मसाले का। तो यहाँ पर देखिए इसे मैं कलछी से तोड़ती भी जा रही हूँ और पूरी तरह से बॉयल आलू मेरे थे। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो नमक थोड़े से आप अपने अनुरूप ही ऐड कीजिएगा, क्योंकि चावल के आटे में भी हमने नमक यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स, बातों बातों में अगर आप को मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो यहाँ पर हमारे आलू बिल्कुल तैयार हो गए हैं। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। और यहाँ पर हमारे चावल के आटे भी पूरी तरह से ठंडे हो गए हैं। मतलब पूरी तरह से ठंडे नहीं करना है इसको, थोड़ा सा ये नॉर्मल ही रहना, तभी आप उसको अच्छे से हमें इसे मार लेना। इस तरह से देखिए हथेली की सहायता से इसे हम काफ़ी अच्छे से इसे हम मार लेंगे और इसे हमें एकदम सॉफ्ट डो के फॉर्म में ला देना है। तो यहाँ पर इस करीब पाँच से सात मिनट तक कंटिन्यू हम इसे इसी तरह से हथेली की सहायता से इसे थोड़ा सा हम मार लेंगे और ये धीरे धीरे अब एकदम सॉफ्ट फॉर्म हो गए हैं। तो हम थोड़े से और हाथों में ऑयल लगा के, अगर आपको लग रहा है थोड़े से चिपक रहे हैं तो हाथों में तेल लगा के आप इस तरह से हथेली का यूज़ करते हुए उसे मार लीजिए इस तरह से। ऐसे आपके जो आटे हैं ना चावल का एकदम परफेक्ट, एकदम सॉफ्ट हो जाता है। तो इस तरह से हमें जल्दबाजी नहीं करनी है आटे का डो बनाने में, नहीं तो हमारी रेसिपी जो है ना वो ख़राब हो जाएगी। तो यहाँ पे अच्छे से मैंने इसे ये डो को तैयार कर लिया है और ये करीब करीब हो चुके हैं फ्रेंड्स। तो अब हम अपने आलूओं को देख लेते हैं। तो ये देखने के लिए कि ये हुए हैं या नहीं, तो आपको एक छोटी सी इसकी लोई लीजिएगा और इस तरह से जब आप गोला बनाते हैं ना, देखिए इसमें कहीं भी क्रैक नहीं है, इसका मतलब ये परफेक्ट तरीके से हो गए हैं, रेडी हो गए हैं। तो।
चलिए अब हम अपने आलू को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ हमारे आलू भी ठंडे हो गए हैं और इसे मैंने अलग प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसमें से एक छोटी सी लोई तेल तोड़ लेंगे और अब यहाँ पर हमें चकला या बेलना की कोई आवश्यकता नहीं है। आप चाहें तो इसे पूड़ी के रूप में भी बेल सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा ईजी फॉर्म में इसे बना रही हूँ। तो इस तरह से जैसे हम आलू पूरी, सत्तू पूरी बनाते हैं ना, तो इसी तरह से हम इस तरह से इसे गहरा कर लेंगे। और आप देख सकते हैं साइड से कहीं भी ये टूट नहीं रहे हैं, कहीं भी क्रैक नहीं आपको दिख रहा होगा। तो स्टफिंग आप भर लीजिए, अपने थोड़ा सा कम ही भरिएगा, लेकिन मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा स्टफिंग इसमें डाली है आलू का। और अब हम इसे बंद कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से, तो यहाँ पर बंद कर देंगे। थोड़ा हाथ, हाथों में मेरे मसाले लगे हुए हैं ना, तो इसे अच्छे से अब कहीं भी आपको क्रैक दिख रहा है ना, तो उसे अच्छे से आप चावल के आटे से उसे बंद कर लिए। अच्छे से बंद हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो इसी तरह से करके हमें अपने सारे नाश्ते को बना लेना है। यहाँ देखिए सारे नाश्ते को हमने यहाँ पर बना लिया है। अब फ्रेंड्स हमने यहाँ पर लेंगे एक इडली स्टैंड। तो अब यहाँ जो नाश्ते हमारे बने गए हैं ना, तो आप उसे फ्राई भी कर सकते हैं ऑयल में, लेकिन मैंने इसे लेस ऑयल में बना रही हूँ, बहुत ही कम तेल में। तो यहाँ इडली स्टैंड में थोड़े से ऑयल लगा देंगे और सारे नाश्ते को हमें इसमें सेट कर लेना है। जिस तरह से हम इडली बनाने के लिए रखते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। तो इस तरह से ये देखिए, और फिर से हम दूसरे लॉट में भी इसी तरह से सारे नाश्ते को डाल देंगे। तो यहाँ नाश्ते को हमने इडली स्टैंड में सेट कर लिया है। साथ ही साथ हमने यहाँ पर पानी गैस पे चढ़ा दिया था गर्म होने के लिए। पानी अच्छे से हीट हो चुका है, तो अब हम इसमें इस स्टैंड को डाल देंगे और करीब पंद्रह मिनट के लिए हम इसे कवर करके स्टीम हो जाने देंगे अपने नाश्ते को। तो यहाँ पर करीब पंद्रह मिनट हो गया है फ्रेंड्स। तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं अपने नाश्ते को। तो अब ये हो चुके हैं, अब हम इसे ठंडा होने देते हैं। तो जब अच्छे से ठंडा हो जाए तो हम इसे इडली स्टैंड से डिमोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर सारे नाश्ते को हमने निकाल लिया है। तो बहुत ही ईज़िली ये निकल जाते हैं। तो सारे को हम ऐसे ही डिमोल्ड कर लेंगे। अगर थोड़ी सी भी लग रहा है चिपक रहे हैं तो थोड़ा सा चम्मच की हेल्प ले लीजिए। तो मेरे अभी पूरी तरह से ठंडा नहीं हुए थे, थोड़ा सा हल्के गर्म थे, तो मैं उसमें उसी में निकाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स आप चाहे तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं। अगर आप बिल्कुल वेल फ्री breakfast करना चाहते हैं तो ऐसे भी ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ फॉक में लगा के दिखा रही हूँ, तो बहुत ही ईजिली आराम से फॉक भी वापस आ जा रहा है। पूरी तरह से कुक है ये नाश्ता। और चावल को तो हमने पहले ही पानी में अच्छे से कुक कर लिया था। तो अब हम इसे थोड़ा सा हम इसे और स्वादिष्ट और स्पाइसी बनाएंगे। तो यहाँ करीब टू स्पून के करीब हमने रिफाइंड ऑयल इसमें डाला है। थोड़े से इसमें हम जीरा डालेंगे। साथ ही साथ अब हम इसमें डालेंगे कुछ हरी मिर्ची।
और करी पत्ता। तो और अब हम इसमें सारे नाश्ते को डालेंगे और इसे हम अच्छे से सेक लेंगे। तो बहुत ही और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाता है, बहुत ही स्वादिष्ट हो जाता है ये नाश्ता। थोड़े से ऑयल में आप इसे इस तरह से रोस्ट कर लीजिएगा तो बहुत ही कम तेल में ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो आप दोनों तरह से इस नाश्ते को खा सकते हैं, बिना तेल के आप रोस्ट किए या फिर थोड़े से ऑयल में आप इसे रोस्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए बढ़िया से इसका कलर भी आ गया है। तो बस इस कलर के आने तक ही हम अलट पलट के इसे अच्छे से तेल के साथ रोस्ट कर लेंगे और सारे नाश्ते को हम इसी तरह से रोस्ट कर लेंगे। और अब ये पूरी तरह से हो गए हैं तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं फटाफट से। तो यहाँ पर हमने सारे नाश्ते को सर्व कर लिया है। तो नाश्ते को मैंने सर्व किया है यहाँ। यहाँ पर आप इसका कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया से आ गया। पूरी तरह से बहुत ही सॉफ्ट बनता है ये नाश्ता और बहुत ही टेस्टी, क्योंकि इसमें हमने जो आलू की स्टफिंग डाली है ना वो भी बहुत ही टेस्ट है। इस नाश्ते के आगे समोसा कचौड़ी सब भूल जाइएगा आप। तो धनिया और पुदीना की चटनी के साथ मैंने इसे सर्व किया है, साथ ही साथ कुछ ही हरी मिर्ची इसमें डाली है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी आपको कैसी लगी? तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर से ऐसे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, शुक्रिया, बाय बाय, थैंक यू.